Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, कलर्स के इस अपकमिंग एपिसोड में हम क्या देखेंगे उसे जानने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और हाँ, वीडियो अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। स्टार्टिंग में ही दिखाएंगे कि यहाँ पे जो है निवेदिता और साकेत जो है रवि और देविका को ढूंढ रहे होते हैं। वो लोग कॉटेज के पास पहुँच भी जाते हैं तो वो लोग कहते हैं कि इसका मतलब है कि वो लोग अंदर ही हैं। पर साकेत कहता है कि निवी से कि तुम और ये लोग यहीं पे रहना, तुम सामने नहीं आने चाहिए, नहीं तो उन लोग को शक हो जाएगा, मैं जाता हूँ। फिर रवि जो साकेत होता है ना, वो मन में सोचता है कि मैं ना कैसे भी करके देविका को बचाता हूँ, उसको ये एहसास दिलाऊँगा कि यकीन दिला दूँगा कि मैं उसकी, देखो मैं उसको बचाने आया हूँ, इससे कि उसके लिए मैं अच्छा बन जाऊँगा। और इधर निवी सोचती है कि मैं ना रवि को बताऊंगी कि कैसे मैं इतनी मुसीबतों का सामना करके आई हूँ, मैंने तुमको बचाया, इससे मैं उसकी नज़र में अच्छी बन जाऊंगी। और इधर दिखाते हैं कि देविका और रवि अंदर होते हैं। तभी रवि आता है देविका के पास और कहता है कि अरे आवाज़ नहीं आ रही, क्या हुआ, मेरा गला ख़राब हो गया है क्या, क्या हो गया। तभी फिर देविका उधर मुंह घुमा के खड़ी हो जाती है और मुस्कुराने लगती है। रवि कहता है कि ओ अरे ये क्या कर रही हो, अरे मिस कचकच कुछ तो बोलो। तभी देविका कहती है क्या, देखो रवि मैंने तुमसे कहा था ना कि मुझे ये नाम बिल्कुल पसंद नहीं है और फिर से तुम ले रहे हो। तो रवि कहता है क्या, अरे कुछ दिन पहले तो तुमने कहा था तुम्हें ये नाम बहुत पसंद है, जब तुम मुझसे दूर थी तुमने इस नाम को बहुत मिस किया था, तुमने तो यही कहा था मुझसे, और अब तुम कह रही हो कि तुम्हें ये नाम नहीं पसंद है। देविका कहती हाँ तब पसंद था मुझे ये नाम, पर अब पसंद नहीं है। तो रवि कहता है क्यों, अब क्यों नहीं पसंद है तुम्हें? तो कहती मेरी मर्जी। तो कहता ठीक है, अगर तुम्हें नहीं पसंद है तो अब मैं नहीं लूँगा, I am sorry. तो कहता है अच्छा एक बात सुनो, मैं तुम्हारे लिए कुछ लेके आया था। देविका कहती है क्या लेके आए थे? तो कहता है इधर तो पलटोगी ना तब तो दिखाऊंगा मैं तुम्हें। देवी तो देविका जो थी ना थोड़ा सा घूमती है तो कहती हाँ क्या है? तो वो कहता है अच्छा ऐसे पलटोगी अब तुम, पूरे पलटो ना तब तो दिखाऊंगा मैं तुम्हें। तो कहता क्या इसमें भी एटीट्यूड, हाँ। तभी फिर वो पलट जाती है तो एकदम से कहती है क्या है अच्छा दिखाओ। तभी तो वो गोभी का फूल दिखाता है, कि तो वो गोभी का फूल देखती कहती हाँ ये भी कहता है वो क्या है ना मुझे यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं, तो फिर ये दिखा तो मैं इसी को ही फूल बना के ले आया और इसमें देखो पत्ते हैं जो ना मैंने अलग से लगाए हैं, इसमें नहीं लगे थे। तो देविका कहती है कि अच्छा तो मैं मुझे भी तुम्हें कुछ देना है। तो रवि कहता है क्या देना है? हाँ तो कहती एक मिनट रुको, फिर वो लेके आती है कुछ, कहती है आँख बंद करो अपनी तब दिखाऊंगी। तो वो आँख बंद करता है तभी वो दिखाती है। तो वो कहता है अरे ये क्या है? वो कहती क्या करूँ कुछ मिला नहीं। तो कहता है बहुत अच्छा है, दुनिया का सबसे प्यारा गिफ्ट होगा क्योंकि तुमने इतनी मेहनत से जो बनाया है ना। तो वो कहती हाँ तुम्हारा भी। तभी फिर ये दोनों गले लग जाते हैं, एक दूसरे को आई लव यू बोलते हैं। और इधर दिखाते हैं कि यहाँ पे जो है
सभी लोग बैठे होते हैं, जो पल्लवी होती है ना वो शेखर जी के लिए नाश्ता लाती है, कहती कर लीजिए पापा। तो वो कहते हैं कि नहीं, पता नहीं वो किस हाल में होगी, मुझसे मुझसे ये सब नहीं खाया जाएगा, मैं नहीं खा पाऊँगी। तो वो कहती हाँ मुझे लगता है उसी ने किया होगा, और कौन करेगा। और ये निवेदिता है ना मिस लूथरा, इसी के काम है, यही ये काम करेगी। तभी वहाँ पे सावित्री जी आ जाती हैं, कहती हैं दूसरे पे इल्ज़ाम मत लगाओ, हाँ ये सब उनका मंजू जी का किया, वो कितनी लालची है ना, उसी ने सब पैसे की वजह से किया है। जिस दिन वो उससे दूर हो जाएगी ना उस दिन सब ठीक हो जाएगा, देखना। और फालतू में क्यों किसी पे इल्ज़ाम लगा रही हो। और वो गुस्सा करके ना वहाँ से चली जाती है। और इधर दिखाते हैं यहाँ पे साकेत और निवेदिता होते हैं ना, अंदर जाने की कोशिश करते हैं। फिर ये लोग अंदर जाते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पे तो कोई नहीं है। और इधर दिखाते हैं कि यहाँ पे मोंटी और सा, साक्षी होते हैं। तो मोंटी साक्षी कहती है देखा हमें कैसे उसने फंसा दिया, कितनी चालाक औरत है ना वो। मोंटी कहता है हाँ वो बहुत चालाक औरत है, उसने हम ही लोग को उल्टा फंसा दिया, वो बहुत चालाक औरत है, उसने उल्टा हम पे ही पीठ पीछे वार कर दिया। मोंटी कहता है कि साक्षी सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम परेशान मत हो, और हमारे साथ कुछ भी हो जाए साक्षी हमें इस बात की कोई परवाह नहीं है, पर हमारे भैया और भाभी जल्द से जल्द ठीक ठाक घर वापस लौट आए, बस इतना ही चाहते हैं। साक्षी कहती है कि कितने दिन हो गए हैं दियो जीजू को नहीं देखा, मेरी आंखें तरस रही हैं उन्हें देखने के लिए, समझ नहीं आता है क्या करूं। और इधर दिखाते हैं कि साकेत और निवेदिता जाते हैं उस घर में, उन लोगों को ढूंढते हैं रवि और देविका को, पर वो वहाँ पे नहीं मिलते हैं। ये लोग को फिर वो कपड़े मिलते हैं जो देविका ने पहने हुए होते हैं। तो निवेदिता कहती है कि लग रहा है वो यहाँ से वो लोग चले गए हैं। तो वो साकेत कहता है हाँ मुझे भी लग रहा है कि ये लोग भाग गए हैं यहाँ से। तो निवेदिता कहती है फिर तुमने तो कहा था आदमी, उसने कहा था मैंने एक आदमी छोड़ा हुआ था यहाँ पे। तो फिर कहती वो कहता है वो उसके पीछे ही मुझे लगता गया हुआ है, तो मुझे हमें यहाँ पे इंतज़ार करना होगा। तो निवेदिता कहती तो यहाँ पे ही रुकना होगा हमें, हाँ इंतज़ार करना होगा। तो साकेत कहता है हाँ और हम कर भी क्या सकते हैं, हमें यही तो करना होगा। निवेदिता कहती है कि ठीक है फिर हम लोग यही करते हैं, यहाँ पे इंतज़ार करते हैं उसका। वो कहता है ठीक है। फिर इधर दिखाते हैं कि यहाँ पे रवि और जो देविका होती है लोग भाग रहे होते हैं उससे, और वो भी लड़का जो होता है ना उसका आदमी साकेत का, वो भी उसके पीछे पीछे भाग रहा होता है।
निवेदिता जो है ना साकेत से कहती है कि तुम और तुम्हारे आदमी सब बेकार हैं, तुम्हारे साथ रहना तो टाइम वेस्ट करने के बराबर होता है ना। तो साकेत कहता है हाँ हाँ यहाँ पे सब बेवकूफ़ हैं, मेरे आदमी भी बेवकूफ़ हैं, एक तुम ही हो ना बहुत स्मार्ट बहुत होशियार,
और ज़्यादा स्मार्ट मत बनो। हाँ तभी फिर इधर दिखाते हैं कि रवि और देविका इधर भाग रहे होते हैं और वो आदमी भी पीछे पीछे होता है। ये लोग एक पेड़ के पीछे जाके छुप जाते हैं। रवि कहता है देविका इधर छुप जाओ, वो हमारे पीछे ही है।
तो ऐसा करते हैं, तुम एक काम करो, तुम यहाँ से चले जाओ, मैं इसको अभी ठीक करता हूँ, फिर मैं भी आता हूँ। तो देविका वहाँ से निकल जाती है और ये छुप जाता है। इधर वो आदमी खड़ा हुआ देख रहा होता है, उस पेड़ के पीछे है वो। तो तभी जो रवि होता है ना, उसके पीछे से आ जाता है और एकदम से उसको पकड़ लेता है। तो फिर यहाँ पे जो है उसको वो देखता है कि अरे ये तो रवि ही है। तो एकदम से वो फिर क्या है, वो देविका आ जाती है और उसके पास डंडा होता है, उसके मार देती है, वो गिर जाता है। रवि कहता है रुको रुको, तुम तो यार बिल्कुल भी, वो कहती हाँ और क्या, मैं नहीं करूँगी। तो कहती मैंने तुम्हारे साथ ये सब सीख लिया है, समझ में आया तुम्हें। तो इधर साकेत जो है कहता है अपने आदमी को फ़ोन लगा लो, वो उसे फ़ोन लगाता है। उसका आदमी तो गिर गया होता है ना ज़मीन पर, बेहोश हो गया होता है, तभी उसका फ़ोन बजता है। इधर जब उसका फ़ोन बजता है ना तो रवि जो है ना उसका फ़ोन उठा लेता है और कहता है कि तुम्हारा लग रहा है इसके बॉस का ही फ़ोन है। तो वो बताता है कि ये जो तुम्हारा आदमी है ना, ये बेहोश हो गया है। ये सुन के साकेत सोचता ही तो रवि फ़ोन पे बोल रहा है और तभी वो एकदम से घबरा जाता है। और इधर निवेदिता पूछती है कि क्या हुआ, कौन था? तो वो इधर दिखाते हैं कि ये सोचता है कि ये ज़रूर उसके बॉस का ही फ़ोन होगा। देविका कहती है अच्छा। और इधर निवेदिता पूछती है कि किसका फ़ोन था, तो कहता है अरे कुछ नहीं, रवि को सब अभी मालूम हो जाएगा, उसने उस आदमी को पकड़ लिया है और उसको पिटाई लगाएगा, उसको सब मालूम हो जाएगा कि ये सब किसने कराया है और वो तुम्हारा नाम ले लेगा निवेदिता, अब तुम क्या करोगे, अब तुम्हारा। वो सोचती हाँ मेरा ले लेगा नाम, तो वो सोचती अरे मेरा ले लेगा तो क्या होगा। तो निवेदिता यहाँ पे बड़ा परेशान हो जाती है सुन के कि अगर मेरा नाम ले लिया तो मैं क्या करूँगी। और इधर साकेत सोचता है कि ठीक रहेगा, इसका नाम ले लेगा तो कम से कम जो है मैं बच जाऊँगा। और फिर इधर दिखाते हैं कि यहाँ पे ना जो आईडी वगैरह होते हैं ना, तो ये लोग कहते हैं कि ऐसा करो फ़ोटो ले आओ। और तो वो कह यहाँ पे ये लोग बातें कर रहे होते हैं। इधर मंजू जी बहुत परेशान हो रही होती हैं, कहती हैं कि पर मैंने अपने बेटे को कब से नहीं देखा, पता नहीं कैसा टाइम तक, मेरा बच्चा कहाँ है, कैसा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो रवि की चाची जी समझाती हैं परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। और तभी वहाँ पे ये उन्हें जो समझा रही होती हैं मंजू जी को, वहीं पे जो है श्वेता आ जाती है। वो कहती है कि ऐसा करिए मम्मी जी आप पानी पी लीजिए और आप परेशान मत होइए। तभी वो बात ही कर रही होती है, उतने में क्या उसकी ना निगाह पड़ती है उधर दरवाजे की तरफ, तो देखती है कि रवि और देविका खड़े हुए हैं। तो वो कहती है कि चाची जी ऐसा करिए मेरे चु मेरे चुटकी काटिए। तो कि क्यों, कि तेरा दिमाग ख़राब है? कहती हाँ मुझे तो अब हर जगह रवि और देविका दिखाई देने लगे हैं। तो वो कहती है अच्छा, तो कहती है अच्छा आपको क्यों नहीं, आप पलट के देखिए पीछे उधर। तो वो देखती हैं, बड़ी खुश हो जाती हैं कि अरे ये लोग आ गए। वो मंजू जी से कहती हैं देखो ना रवि देविका आ गए, पर वो रोए जा रही होती सुनती ही नहीं है। तो कहती है देखो, जब वो देखती हैं तो बहुत खुश हो जाती हैं।
और आ, आती हैं दौड़ के, उसके गले से लग जाती हैं कि रवि मेरा बच्चा आ गया, कहाँ था, कैसा? तो वो कहता है माँ मैं ठीक हूँ और बिल्कुल सही हूँ, माँ तुम क्यों रो रही हो, माँ बिल्कुल भी परेशान मत हो, माँ मैं अब तो आ गया हूँ ना माँ। और इधर से ये ये लोग भी आ जाते हैं, बहुत खुश होते हैं। इधर इधर सोच श्वेता सोचती है कि अरे ये लोग तो आ गए हैं, अब मैं ऐसा करती हूँ साकेत को बता दूँ कि, तो वो साकेत को फ़ोन लगाती है। साकेत कहता है निवेदिता से कि ये श्वेता का फ़ोन क्यों आ रहा है, क्या रिसीव करूँ? कहती हाँ। तो वो बात करता है तो श्वेता कहती है कहाँ पर हो? तो कहता है कहाँ पे हूँ क्या, तुम्हें क्या कर मतलब है इस चीज़ से कहाँ पर हूँ? कह रही बताओ तो रवि और देविका घर आ गए हैं। तो साकेत कहता है रवि और देविका घर आ गए हैं कैसे? कहती हाँ वो घर आ गए, मैंने सोचा आपको बता दूँ तभी तो मैंने आपको फ़ोन किया है। तो कहता है अच्छा फिर? तो कहती हाँ। तो वो कहता है क्या करें? तो कहता है अच्छा ठीक है, मैं हम लोग भी वहाँ पे आते हैं और हम लोग भी वहाँ पे पहुँच जाएंगे ना तो उन लोगों को शक नहीं होगा। कहती ठीक है आप आइए। तो साकेत निवेदिता को बताता है कि रवि और देविका तो घर पहुँच गए हैं, अब हमें क्या करना चाहिए? तो वो कहती है ऐसा करते हैं हम लोग भी घर चलते हैं, उन लोगों को शक नहीं होगा, ये होगा कि हम भी ढूंढते ढांढते जो है घर पहुँच गए हैं, तो इन लोगों को ना शक नहीं होगा बिल्कुल भी। कहता ठीक है। श्वेता से उसकी बात हो जाती है। फिर इधर दिखाते हैं कि मंजू जी बहुत खुश हो जाती हैं, इस घर के सारे लोग बहुत खुश हो जाते हैं। फिर वो देविका से भी मिलती हैं और उसको गले से लगा लेती हैं। वो कहती है अब आप क्यों रो रही हैं, अब तो हम लोग सही सलामत घर पे आ गए हैं ना, अब आप क्यों परेशान हो रही हैं, अब तो सब कुछ सही हो गया है ना। तो रवि भी समझाता है कि नहीं माँ मत रो, अब कुछ भी नहीं है, अब सब कुछ सही है, आप बिल्कुल भी परेशान मत हो। पकड़ क्या वो बेचारी रोए जा रही होती है, उनको ना बहुत खुश होती हैं, खुशी के मारे रो रही होती हैं, क्योंकि इतने टाइम बाद वो रवि से मिलती हैं ना। तो वो कह वो कहती हैं उनकी चाची जी की आ, कि तुम तुम्हें तो लेने वो रेखा जी ने बताया था कि तुम लोग तो आ रहे, फिर इतना टाइम तुम लोगों ने कहाँ लगा दिया? तो वो बताता है कि ऐसे ऐसे ट्रक से टक्कर हो गई थी, फिर हम दोनों, मैं देविका का हाथ पकड़े था और फिर हम दोनों इधर नीचे गिरे थे पहाड़ी के, फिर देविका ने ही मेरा बहुत ध्यान रखा, मेरी जान बचाई, वरना तो मैं, तो वो कहती नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, तुमने मेरी जान बचाई, तुम्हारी वजह से ही तो हम हैं। तो कहता नहीं देविका ने, तो देविका कहती नहीं इन लोगों का यही चलने लगता है। तो रवि समझाता है, पूरी कहानी बताता है वहाँ पे कैसे क्या हुआ था। मंजू जी काफ़ी परेशान होती हैं। तो कहता है एडी कि वाह भाभी हो तो ऐसे ही कि जब भी भाई मुसीबत में पड़े तो भाभी बचा लाए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा।
नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।